इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके पास Realme का कोई सा भी फ़ोन है और आप उसमें OTG कनेक्ट करना चाह रहे हैं OTG कनेक्टर से या फिर OTG केबल से, अपने पेन ड्राइव को या फिर कार्ड रीडर को कनेक्ट करना चाह रहे हैं अपने फ़ोन में, तो यहाँ पर आपको आपका जो USB स्टोरेज है शो ही नहीं हो रही है, यानी कि OTG कनेक्ट ही नहीं हो रहा है आपके फाइल मैनेजर में। तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सही करें यह मैं बताऊंगा। वीडियो पूरी और बिल्कुल ध्यान से ज़रूर देखते रहिए। देखिए, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में मेक श्योर करना है, फ़ोन की सेटिंग्स में जाएं और सर्च के ऑप्शन पे आए। यहाँ पर लिखें आप OTG, सर्च कर लें और OTG कनेक्शन का ऑप्शन आ जाएगा। इस पे क्लिक करें और यहाँ पर क्लिक कर दें। ठीक है, जैसे ही क्लिक करेंगे आपको आपका OTG का ऑप्शन यहाँ दिख जाएगा। बहुत से लोगों को इसके बाद भी ये प्रॉब्लम आ रही होगी, तो चलिए मैं उनका भी सोल्यूशन बता देता हूं। तो जो सोल्यूशन बता रहा हूं आप उसे फॉलो करें। फोन की सेटिंग में जाएं, ठीक है, सेटिंग्स में जाने के बाद आपको यहां पर अपने फोन के अबाउट फोन में आना है, अबाउट डिवाइस में। इसके बाद नीचे की तरफ आए तो आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा वर्जन, इस पे क्लिक करें। अब आप यहां पर बिल्ड नंबर देख पाएंगे, तो आपको डेवलपर ऑप्शन इनेबल करना है। तो उसके लिए आपको यहां पर 7 बार क्लिक करना होगा, 1 2 3 4 5 6 7। ठीक है, जैसे ही करेंगे तो फोन का पासवर्ड मांगेगा, पासवर्ड डाल दें और लिख कर आएगा you are now in developer mode. ठीक है, तो यहां से आपको बैक कर देना है, सेटिंग्स में वापस आना है, सिस्टम सेटिंग्स के ऑप्शन पे जाना है। नीचे की तरफ आपको एक ऑप्शन आ जाएगा डेवलपर ऑप्शंस का, तो क्लिक करें, इसे ओपन कर लें। अब आपको नीचे जाना है नेटवर्किंग के सेक्शन में। ठीक है, यहाँ पर नेटवर्किंग के सेक्शन पे जाएं और आपको ढूंढना है डिफ़ॉल्ट USB कॉन्फ़िगरेशन। देख सकते हैं आप यहाँ पर नेटवर्किंग का कॉन्फ़िग नेटवर्किंग का देखिए नेटवर्किंग का सेक्शन है और ये आपको मिल जाएगा। सब फोन में होता है डिफ़ॉल्ट USB कॉन्फ़िगरेशन। इस पर क्लिक करें और नो डेटा ट्रांसफ़र पे क्लिक होगा, आप फाइल ट्रांसफ़र पे क्लिक करके इसे सेट कर दें। ठीक है, अब आप अपने माई फाइल्स में फाइल मैनेजर में जाएं और देखें कि यहाँ पर आपका OTG आया है कि नहीं। तो बहुत से लोगों का अभी भी नहीं शो हो रहा होगा, तो देखिए उनको करना क्या है। हो सकता है उनका OTG जो कनेक्टर केबल है वो ख़राब है, तो OTG जो केबल है, कनेक्टर है, इसे आप किसी दूसरे फ़ोन में कनेक्ट करके देखिए उसमें ये कनेक्ट हो रहा है या फिर नहीं। अगर उसमें कनेक्ट हो रहा है तो हो सकता है आपका जो फ़ोन है उसमें कोई टेम्पररी बग है, तो उसे कैसे सही करें ध्यान से देखिए।
अगर आपके फ़ोन में कोई बग है, कोई टेक्निकल प्रॉब्लम है, इसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है, तो आपको अपने फ़ोन को फोर्स रीस्टार्ट करना होगा तो प्रॉब्लम सही हो जाएगी। फोर्स रीस्टार्ट करने के लिए पावर बटन और वॉल्यूम का अप ऊपर वाला बटन जिससे तेज़ करते हैं वॉल्यूम, वो एक साथ दबाना है करीब 10 से 15 सेकंड तक। तो हम दबा देते हैं, आपको दबाए रखना है 10 से 15 सेकंड तक, जब तक आपका डिस्प्ले ऑफ नहीं हो जाता है। ठीक है, अभी आपका डिस्प्ले देखिए, ये देखिए डिस्प्ले ऑफ हो गया, आप छोड़ दें। अब ये खुद ब खुद ऑन होगा, इसे हम फोर्स रीस्टार्ट कहते हैं। तो यहाँ पर देखिए फ़ोन ऑन हो चुका है। ठीक है, इसके बाद आप जाइए और फाइल मैनेजर में जाकर देखिए आपका OTG यहाँ पर कनेक्ट हुआ है या फिर नहीं। ठीक है, अगर अभी भी आपका OTG कनेक्ट नहीं हुआ है तो यहाँ पर मैं आपको आखिरी तरीका बताऊंगा, वो आप ट्राई कर लें, प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगी। देखिए, आप जो भी फाइल मैनेजर यूज़ करते हैं, कभी-कभी उसमें कोई प्रॉब्लम आ जाती है जिसकी वजह से OTG कनेक्ट नहीं होते हैं। तो आपको माई फाइल्स, आपका जो भी फाइल्स होगा, तो मैं ये यूज़ करता हूँ, तो इस पर मैं लॉन्ग प्रेस करूँगा, यहाँ पर ऐप इन्फो का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। ठीक है, ये जैसे ही ओपन होता है तो आपको स्टोरेज का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करें, क्लियर कैच क्लियर डेटा कर दें। डरिए मत, कोई भी आपकी फ़ोटो वीडियो कुछ डिलीट नहीं होगी, बस आपने ये कर दिया है तो इसके बाद आप देखेंगे तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैं देखिए फाइ माई फाइल्स में जाता हूँ और नीचे की तरफ आता हूँ माई फाइल्स में जाकर, तो देखिए यहाँ पर मेरा OTG कनेक्ट दिखा रहा है। आ, इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर देखिए सारे फोल्डर्स मुझे मेरे नज़र आ रहे हैं। ठीक है, इस तरीके से आप भी OTG कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए थंबनेल में मैंने फ़ोटो रखी है, फ़ोटो दिख रही है। वीडियो पसंद आई हो तो Techsore को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।